नमस्कार, computer graphics के नेक्स्ट वीडियो में मैं CRT display system के बारे में बताने जा रहा हूँ। इससे पहले वाले वीडियो में हमने देखा है कि CRT यानी कैथोड रे ट्यूब किस तरह से काम करता है, इसमें इलेक्ट्रॉन गन्स के यूज़ करते हुए हम किस तरह से फास्फोरस डॉट को ग्लो करते हैं और पिक्चर हमको ड्रॉ होता है। तो इसको जानने के पहले हम ये एक बात बताना चाहता हूँ कि अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हो सके तो सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो जब मैं अपलोड करूँ तो आप उसको देख सकते हैं। और अगर आपके पास कोई कमेंट्स या सजेशन हो जिससे कि मैं इस वीडियो को इम्प्रूव कर सकूँ आगे आने वाले वीडियो को, तो बिल्कुल आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं। कंटिन्यूशन पे हम देखते हैं कि किस तरह से डिस्प्ले डिवाइसेस यानी CRT display system काम करता है। तो दो तरीके से ये पिक्चर को ड्रॉ करता है, डिस्प्ले करता है। सबसे पहला जो होता है raster scan display system होता है। Raster scan system display system में क्या होता है कि सारे पिक्सल्स, ऑल द पिक्सल्स यानी left to right and top to bottom of the screen is refresh at a time, refresh होता है। इसमें आ, सारे पूरे स्क्रीन के पिक्सल्स जो होता है ड्रॉ होते हैं, रिफ्रेश होते हैं। उस तरह से सेकेंड जो होता है रैंडम स्कैन यानी कैलीग्राफिक स्कैन डिस्प्ले होता है, जिसमें खाली जिन आ, पिक्चर को ड्रॉ करना होता है उन्हीं पिक्चर एरिया के पिक्सल्स को हम रिफ्रेश करते हैं एट ए टाइम और बाकी एरिया को हम डिस्टर्ब नहीं करते हैं। Raster scan system में हम देखते हैं कि ये लाइन वाइज काम करता है, यानी लेफ्ट टू राइट जितने लेफ्ट टू राइट जो लाइंस होते हैं उसमें जितने भी पिक्सल्स होते हैं सारे को ग्लो करता है। उसी तरह से टॉप टू बॉटम जितने भी लाइंस होते हैं उसमें लेफ्ट टू राइट पिक्सल्स को ड्रॉ करते हुए जाता है। उसी तरह से नेक्स्ट जो होता है Frame Buffer, यानी जहाँ पर पिक्चर डेफिनेशन स्टोर होता है वहाँ से डेटा को फेच करके उसको CRT मॉनिटर में डिस्प्ले करता है। वेरियस इंटेंसिटी रेंज यानी इसमें color depth भी डिफरेंट, यानी अलग अलग कलर के हमको वैरायटी मिलते हैं, वेरियस रेंज मिलता है। हम लोग आगे देखेंगे कि किस तरह से इसमें अलग अलग रेंज मिलता है। सेम एज जो होता है हमारे पास रिफ्रेश रेट होता है। रिफ्रेश रेट का मतलब होता है कि हम बिना किसी डिस्टर्बेंस के फ्लिकर फ्री पिक्चर को कैसे ड्रॉ कर सकते हैं। तो इसके लिए हम 60 टू 80 फ्रेम पर सेकेंड का हम यूज करते हैं। जनरली ये 60 हर्ट्ज का होता है, फ्रीक्वेंसीज इसकी 60 हर्ट्ज होते हैं। इस तरह से कुछ raster scan systems ऐसे होते हैं, यानी कुछ ऐसे CRT मॉनिटर होता है जो कि इंटरलेस्ड रिफ्रेश पे काम करता है। तो इसमें लिए क्या होता है, basically use for slower refreshing, यानी जिसको हमको रेफरेंसिंग यानी स्लोअर रेफरेंसिंग यानी जो स्लोअर काम करते हैं। तो इसमें क्या होता है कि पूरा स्क्रीन जो होता है odd number and even number पे काम करते हैं, यानी पास वन में ऑड नंबर के जितने भी लाइंस है वो स्कैन होता है left to right and top to bottom, and pass two में जो होता है इवन नंबर की जो लाइन होता है वो left to right and top to bottom refresh होते हैं। इस तरह से हम देख देख सकते हैं कि raster scan system किस तरह से काम करता है। जैसे किसी फिगर को हमको ड्रॉ करना है तो हम उस फिगर के एरिया को ना ड्रॉ करके पूरे स्क्रीन को ड्रॉ करते जाते हैं, तो ऑटोमेटिकली वो फिगर जो होता है हाईलाइट होने लगता है। तो यानी सारे पिक्सल को ड्रॉ करना पड़ता है इसमें।
और Frame Buffer की अगर हम बात करते हैं तो ये किस तरह से काम करता है देखिए, तो Frame Buffer में से जो डेटा लेता है वो लेफ्ट टू राइट स्कैन करता है और अगेन फिर left to right left to right इस तरह से चलता है। तो इसका मतलब है राइट टू लेफ्ट कोई स्कैनिंग नहीं होती है, कोई भी पिक्चर ड्रॉ नहीं होता है, वो हमेशा लेफ्ट टू राइट ड्रॉ होता है। तो इसलिए फर्स्ट लाइन से सेकंड लाइन में या नेक्स्ट लाइन में जब हम मूव करते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं हॉरिजॉन्टल रिट्रेस। और उसी तरह से लास्ट लाइन से यानी लास्ट पिक्सल से फर्स्ट पिक्सल यानी फर्स्ट लाइन के फर्स्ट पिक्सल में मूव करना है तो उसको हम लोग बोलते हैं vertical retrace. Raster scan system अगर हम बात करते हैं द इसमें जो इमेज होता है वो Frame Buffer में स्टोर होता है एंड जो टोटल स्क्रीन एरिया को कवर करता है, यानी पूरे स्क्रीन को डेफिनेशन को रखता है। तो इसमें करस्पॉन्डिंग जो मेमोरी लोकेशन जो होता है हर एक पिक्सल्स के लिए करस्पॉन्डिंग मेमोरी लोकेशन में स्टोर किया जाता है। जैसे मोनोक्रोम इमेज की बात करते हैं तो हमको एक बिट का यूज़ करना पड़ता है, जिससे कि आइदर उसके वैल्यू जीरो होता है या वन, यानी एक बिट से पूरा का पूरा डेफिनेशन हम स्टोर कर सकते हैं, जिससे कि हमको black and white image generate होता है। इसी तरह से अगर हम कलर मॉनिटर की बात करें या फिर मोनोक्रोम मॉनिटर की बात करें तो हमको डिस्प्ले प्रोसेसर जो होता है यूज़ करना पड़ता है, जो कि Frame Buffer को स्कैन करता है, डेटा को रीड करता है और क्या वैल्यू है, वन है या ज़ीरो यानी मोनोक्रोम के लिए या फिर कलर के लिए color depth क्या है उसको रीड करता है, उसके हिसाब से इलेक्ट्रॉन गन को एक्टिवेट करके फॉस्फोरस डॉट को ग्लो करता है। हम कलर मॉनिटर में भी दे सकते हैं कि अगर कलर मॉनिटर की बात करते हैं तो the frame buffer also contain the colour of each pixels, यानी इसमें हम कलर बफर यूज करते हैं। जनरली हम रेड ग्रीन ब्लू का कॉम्बिनेशन यूज करते हैं, तो इसका मतलब है हमारे तीन कलर बफर यूज किया जाता है, रेड के लिए अलग, ग्रीन के लिए अलग एंड ब्लू के लिए अलग, यानी तीनों कलर बफर का जो साइज होता है, Frame Buffer का साइज होता है वो स्क्रीन के साइज का होता है। और अगर हम एक कलर बफर को एक बिट को अगर 8 बिट पर पिक्सल का यूज करते हैं तो हमको जो रेंज मिलता है 0 टू 255। तो इस तरह से ह्यूज नंबर ऑफ कलर हम जनरेट कर सकते हैं। कैसे? क्योंकि अगर हम तीन कलर बफर के लिए 8 बिट पर पिक्सल्स का यूज करते हैं तो तीनों के कॉम्बिनेशन से हमको two to the power twenty four combination मिलते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम एक पिक्सल के corresponding two to the power twenty four various variation के हम कलर बना सकते हैं। तो पूरे स्क्रीन के लिए भी इसी तरह से बन सकता है। Millions of colours can be generate. तो जनरली इस तरीके का जो raster scan system का यूज किया जाता है वो टेलीविजन पैनल में यूज करते हैं, प्रिंटर में यूज करते हैं, पीसी मॉनिटर्स में यूज किया जाता है। तो यानी 99% ऑफ raster scan system जो होता है यूज किया जाता है इस तरीके के टेक्नोलॉजीज में, यानी टेलीविजन्स में, यानी हमारे पास जो होम अप्लायंसेस है उसका यूज करते हैं।
Random scan system जो कि सेकंड टाइप है, जिसको हम कैलीग्राफिक सिस्टम भी कहते हैं, जिसमें ये बोला गया है कि स्पेसिफिक एरिया को ही ग्लो किया जाता है। तो ये अगेन CRT के बेस में, यानी ये CRT का में पिक्चर को डिस्प्ले करने का एक नेक्स्ट तरीका है जिसका हम यूज़ करते हैं। इसमें instead of directed to whole screen, it directed to the parts of the screen where a picture is to be drawn. जैसे मैंने आपको बोला कि ये पार्शियली uh, काम करता है, यानी जिसको ड्रॉ करना होता है उसी को ही ड्रॉ करता है। Draw a picture one line at a time and known as a vector, यानी इसको एक और नाम है वेक्टर डिस्प्ले, यानी सिर्फ उन्हीं स्पेसिफिक एरिया को करने के कारण से इसको वेक्टर डिस्प्ले के नाम से भी जाना जाता है। इसका जो रिफ्रेश रेट होता है, number of lines to be display, जिसको डिस्प्ले करना होता है, और वहां जो रिफ्रेश रेट होता है raster scan system में total number of pixel. Picture definition stored as a set of line drawing commands, यानी इसमें जो पिक्चर डेफिनेशन होता है पिक्सल वाइज ना डिफाइन होके सेट ऑफ लाइन कमांड्स के फॉर्म में डिस्प्ले होता है, जिसको हम लोग रिफ्रेश डिस्प्ले फाइल्स बोलते हैं। वहां से डेटा को लेता है डिस्प्ले प्रोसेसर और उसको डिस्प्ले करता है। जैसे कि हम देख सकते हैं कि हम जिस पर्टिकुलर ट्रायंगल को ड्रॉ करना चाहता है तो उसी के एरिया को हम कवर करते हैं और बाकी स्क्रीन को हम कोई भी स्कैनिंग नहीं होता बाकी स्क्रीन का। इसके Advantages है, ये हाई रेजोल्यूशन प्रोवाइड करता है, यानी हाई रेजोल्यूशन में भी अच्छे से काम कर सकता है, क्योंकि हम स्पेसिफिक नंबर ऑफ पिक्सल को ही ड्रॉ करते हैं, तो जिसके कारण से हाई रेजोल्यूशन प्रोवाइड कर सकता है, हाई रेजोल्यूशन पे अच्छे से काम करेगा। इजी एनिमेशन अच्छे से प्रोवाइड करता है और लेस नंबर ऑफ मेमोरीज, क्योंकि इसमें जो डेटा होता है पिक्सल के फॉर्म में स्टोर ना होके फाइल के फॉर्म में, यानी कमांड के फॉर्म में स्टोर होता है। तो इस लेस नंबर ऑफ हमको एरिया चाहिए। लेकिन इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये होता है कि इस तरीके के स्पेसिफिक लाइन को ड्रॉ करने के लिए हमको एक इंटेलिजेंट प्रोसेसर की ज़रूरत पड़ता है, जो कि इलेक्ट्रॉन बीम को स्कैन करता है, मूव करता है। और इस तरह से लिमिटेड स्क्रीन डेंसिटी का होता है, limit to simple line based image, यानी लाइन बेस्ड इमेज के लिए ये बहुत अच्छा काम करता है, लेकिन डिफरेंट शेडिंग ऑफ इमेजेस के लिए ये काम नहीं करता है। और इसमें जो कैपेबिलिटी, लिमिटेड कैपेबिलिटी होता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि ये जो random scan system है, इसका एक एडवांस वर्जन बाद में आया है 1960 में, जिसको हम लोग बोलते हैं डायरेक्ट व्यू स्टोरेज ट्यूब के नाम से जाना जाता है। अब हम देखते हैं कि raster scan system में एक कंप्यूटर सिस्टम में ये किस तरह से काम करता है, यानी इसमें इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स जो होते हैं वो किस तरह से काम करता है। जैसे हम देख सकते हैं एक एग्जांपल में, जिसमें वीडियो कंट्रोलर या डिस्प्ले कंट्रोलर होता है, वो डायरेक्टली मॉनिटर को हैंडल करता है, यानी सारा पिक्चर जो होता है इसी के थ्रू ड्रॉ होता है। बट ये वीडियो कंट्रोलर जो होता है सिस्टम बस के साथ जुड़ा होता है, जिसके साथ जुड़ा होता है input output devices, CPU devices and system memory. तो इसका मतलब जो डेटा है इनपुट आउटपुट डिवाइस से आता है, सिस्टम बस के थ्रू सिस्टम मेमोरी में स्टोर होता है। अब जब वीडियो कंट्रोलर को डेफिनेशन चाहिए तो वो डेफिनेशन सिस्टम मेमोरी से लेता है, तो इसका मतलब उसमें सीपीयू इन्वॉल्व हो जाता है। तो सीपीयू इन्वॉल्व होके जो डेटा है सिस्टम मेमोरी से वीडियो कंट्रोलर को भेजता है और वीडियो कंट्रोलर उसके करस्पॉन्डिंग मॉनिटर। तो इसमें इसका मतलब ये हुआ कि इसमें सीपीयू का इन्वॉल्वमेंट बार बार होता है, तो इसको हम लोग बोलते हैं इंटरप्शन प्रोसेस। तो इस इंटरप्शन होने के कारण से जो हमारा डिस्प्ले जो प्रोसेस है थोड़ा स्लो हो जाता है।
इसके बाद जो होता है नेक्स्ट जब इम्प्रूवमेंट किया गया तो उसमें बोला गया है कि हम सिस्टम मेमोरी में से एक एरिया को फिक्स कर देते हैं। तो जिससे क्या होता है कि वो एरिया डायरेक्ट वीडियो कंट्रोलर के अंडर में आ जाता है। तो जिससे क्या होता है वीडियो कंट्रोलर एक बार सीपीयू से इनिशियलाइज होता है और उसके बाद डेटा जो होता है Frame Buffer से लेता है, ना कि सीपीयू के इन्वॉल्वमेंट से डेटा लेता है। तो जिसके कारण से वो कहाँ डिस्प्ले हो जाता है, मॉनिटर में। तो इस तरह से जो प्रोसेस है इंटरप्शन प्रोसेस कम हो जाता है और जो प्रोसेसिंग जो होता है वो फास्ट हो जाता है। इसी तरह से आज के नए टेक्नोलॉजी, आज के करंट टेक्नोलॉजी में देखते हैं कि हम जिसको हम लोग ग्राफिक्स कार्ड के नाम से जानते हैं, तो ये जो ग्राफिक्स कार्ड होता है ये सिस्टम को यहाँ दिखाया गया है, जिसमें क्या होता है कि डिस्प्ले प्रोसेसर, जिसको हम लोग ग्राफिक कार्ड बोल के नाम से जानते हैं, एक अलग डिस्प्ले प्रोसेसर बनाया गया है। उस डिस्प्ले प्रोसेसर के करस्पॉन्डिंग उसका खुद का मेमोरी बनाया गया है डिस्प्ले प्रोसेसर में, और उस एरिया में से एक Frame Buffer को डिजाइन किया गया और वीडियो कंट्रोलर को टोटल सिस्टम बस से अलग करके अलग कर दिया गया है। तो जिससे कि जो भी डेटा है वो डिस्प्ले प्रोसेसर के थ्रू होते हुए वीडियो कंट्रोलर के थ्रू होते हुए मॉनिटर में डिस्प्ले होता है। तो इसका इसका मतलब होता है कि सिस्टम बस एक बार इंटरप्ट होता है, सीपीयू जो होता है डिस्प्ले प्रोसेसर को इनिशियलाइज कर देता है और इसके बाद जो भी काम डिस्प्ले प्रोसेसर को होता है and that will be involve to display everything and which is going to be display by the video controller. तो यानी वीडियो कंट्रोलर को हटाया नहीं गया है, वीडियो कंट्रोलर सेम एज रखा गया है, बट इसमें एक इन्वॉल्वमेंट किया गया है डिस्प्ले प्रोसेसर। इसी तरह से हम बात करते हैं random scan system. Random scan system जो होता है बहुत सिंपल सिस्टम पे काम करता है, इसमें कोई स्पेसिफिक नहीं किया गया है। जैसे कि नॉर्मल raster scan system का जो सबसे पहले हमने देखा था उस तरह से काम करता है। तो जिसमें क्या होता है कि डिस्प्ले प्रोसेसर डेटा लेता है सिस्टम मेमोरी से और उसको ड्रॉ करता है। अब आ जाते हैं frame buffer. Frame buffer actually जो हमने देखा था कि Frame Buffer कैसे काम करता है, यहाँ पर उसका एक सिंपल सा डायग्राम के थ्रू समझाया गया है कि जो हमारे पास डिस्प्ले कंट्रोलर्स होता है वो डेटा जो है वो कीबोर्ड माउस से या फिर जो भी होस्ट कंपनी जो भी है, जो भी कमांड है, जो भी डेटा है वो मेमोरी से डेटा लेता है, डिस्प्ले कंट्रोलर लेता है। डिस्प्ले कंट्रोलर जो होता है उस डेटा को refresh buffer में स्टोर करता है। अब उसके बाद जो होता है जो भी इंफॉर्मेशन वहाँ स्टोर होता है <coughs> उसके बेस पर वीडियो कंट्रोलर उसको पिक्चर में डिफरेंस, जैसे कि हम देख सकते हैं refresh buffer में जिसको हमको ड्रॉ करना है उसको वन कर दिया, जिसको नहीं करना है उसको जीरो कर दिया। इस तरह से डेटा वीडियो कंट्रोलर के थ्रू डिस्प्ले हो जाता है। अब आ जाते हैं डायरेक्ट कलर बफर, यानी हम जो बोले थे कि color depth इसमें बहुत होता है, वेरियस इंटेंसिटी के कलर्स जो होते हैं, तो मैंने ये भी बताया था कि इसमें तीन बफर Frame Buffer का यूज करते हैं, जैसे सामने वाला ब्लू, ग्रीन एंड रेड, यानी एक पिक्चर को ड्रॉ करने के लिए तीन बफर में डेटा स्टोर होता है। इन तीन बफर के डेटा को यानी डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर जो होता है कन्वर्ट करता है, इलेक्ट्रॉन गन को एक्टिवेट करता है और उस हिसाब से तीन इलेक्ट्रॉन गन से तीन टाइप की इंटेंसिटी के इलेक्ट्रॉन बीम जनरेट होता है और उसके कॉम्बिनेशन से हमको कलर मिलता है। तो जो भी है, जो भी स्टोर होता है वो तीन Frame Buffer में इंडिविजुअली स्टोर होता है। अब देखते हैं कि इसको थोड़ा सा और दिखते डिफाइन किया गया है कि जैसे हमारा Frame Buffer है, वहाँ से जो भी हम डेटा लेते हैं, यानी उसका कलर डेफिनेशन लेते हैं, यानी कलर पिक्चर लेते हैं, और उसके बाद लुकअप टेबल में देखते हैं। लुकअप टेबल में रेड, ग्रीन एंड ब्लू का जो इंटेंसिटी वैल्यूज है वो दिया रहता है कि इस पर्टिकुलर पिक्सल के लिए जो कलर है उसका जो रेड ग्रीन वैल्यू है क्या है, और वहाँ से वो डेटा लेता है और वो डेटा जो होता है डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर में जाता है और इलेक्ट्रॉन गन को एक्टिवेट करता है, जिससे कि हमको तीन इंटेंसिटी के इलेक्ट्रॉन बीम जनरेट होते हैं और उसके बेस पर जो होता है हमको एक कलर कॉम्बिनेशन क्रिएट होता है। तो एक सिंपल से एग्जांपल से समझाया गया है कि कलर लुकअप टेबल यानी color depth कैसे क्रिएट किया जाता है, Frame Buffer कैसे काम करता है। तो इस तरह से जो CRT जो display system है, इसके दो मेन अप्रोचेस होते हैं। एक होता है raster scan system, जिसको हम लोग रिफ्रेश सिस्टम के नाम से भी जाता है, और दूसरा होता है random scan system, जिसमें कि हमें रैंडमली ड्रॉ किया जाता है। Thank you. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, और अगर कोई सजेशन है तो बिल्कुल दीजिएगा ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में इसको इम्प्रूव कर सकूं। Thank you.